Hello friends, welcome back to my channel. आप डिस्पोजेबल प्लेट से भी अपने घर को दिवाली पे डेकोरेट कर सकते हो। ये इस तरह की transparent plate होती है, इस पे तरह तरह की डिज़ाइन बनी हुई होती है। इन प्लेट पर बहुत अच्छी अच्छी तरह के डिज़ाइन बने हुए होते हैं जो देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो मैंने सोचा कि इन्हें फेंकने से तो अच्छा है कि इन्हें इस तरीके से यूज़ किया जाए। वैसे भी हम क्या करते हैं कि खाने के बाद इन प्लेट को बेकार समझ के कचरे में फेंक देते हैं। दिवाली पे आप अपने घर को सजाने के लिए बाहर से महंगे महंगे डेकोर आइटम लेके आते हैं, लेकिन आप इन्हें फ्री में बनाकर तैयार कर सकते हो। ये बनने के बाद बहुत ही अच्छे लगते हैं और बिल्कुल फ्री में बनके तैयार हो जाते हैं। वैसे भी हम इन प्लेट को एक बार यूज़ करते हैं और फिर खाने के बाद इन्हें फेंक देते हैं, लेकिन आपने क्या करना है कि इनको फेंकना नहीं है। आपने इनको पानी से अच्छे से धो लेना है और फिर कपड़े से साफ़ कर लेना है और फिर आप इन्हें इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। बाहर से महंगे महंगे डेकोर आइटम लेने से तो अच्छा है कि हम इस तरीके से अपने घर को फ्री में सजाएं। आप यकीन मानिए, जब ये पूरा बनकर तैयार होगा तो आप इसे देखते ही रह जाओगे, ये इतना अच्छा लगता है। तो देखिए, मैं कुछ इस तरह से इसमें कलर भर रही हूँ। देखिए, इस तरह का डिज़ाइन है और जो कलर आपको पसंद हो आप इसमें भर सकते हो। आप प्लेट में देख पा रहे होंगे कि इसमें बहुत बड़ा डिज़ाइन है जो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। इन प्लेट पे बहुत ही अच्छी तरह के डिज़ाइन बने हुए होते हैं जो बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये देखिए, अब मैं रेड कलर के बाद इसमें ब्लू कलर भर रही हूँ। इसी तरह से आपने भी इसमें कलर भरते जाना है जो आपको अच्छे लगें। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप कहां-कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां-कहां और देश के किस-किस कोने में देखी जाती है। अब देखिए, इस डिज़ाइन में पत्ते बने हुए हैं, तो मैंने क्या करना है कि इनमें हरा रंग भर देना है ताकि ये देखने में बिल्कुल पत्ते ही लगें। अक्सर हम क्या करते हैं कि इस तरह की प्लेट को कचरे में बेकार समझ के फेंक देते हैं, लेकिन हम इन प्लेट से अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं और इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बहुत कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। ये डेकोर आइटम बिल्कुल फ्री में बनकर तैयार होती है क्योंकि हमारे पास कलर तो पड़े ही होते हैं, तो बस हमें इसे बनाने के लिए कलर की ही ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके घर में भी इस तरह की प्लेट पड़ी हुई है तो उन्हें बेकार समझ के बिल्कुल भी कचरे में ना फेंकें। इस तरह से उन्हें डेकोरेट करें और अपने घर को बिल्कुल फ्री में सजाएं। तो देखिए, जितने भी पत्ते के डिज़ाइन बने हुए थे मैंने उन्हें कलर से भर दिया है। अब मैं यहाँ पे ब्लैक कलर का यूज़ कर रही हूँ। आप देख पा रहे होंगे कि ये बेकार सी दिखने वाली प्लेट कितनी ही अच्छी बनकर तैयार हो रही है, जो देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। इस तरह की प्लेट पर बहुत ही अच्छी तरह के डिज़ाइन बने हुए होते हैं जो देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। बस आपने क्या करना है कि उन्हें इस तरह से कलर से भर देना है।
अभी तो ये आधा बनकर तैयार हुई है, जब ये पूरी तरह से तैयार हो जाएगी तो आप इसे देखते ही रह जाओगे। अब देखिए प्लेट के अंदर जो बीच बीच में बारीक डिज़ाइन बनी है उसको भी अच्छे से हमने कलर कर लेना है। यहाँ पे मैं इसे पूरा ब्लैक कलर कर रही हूँ क्योंकि येलो के बीच ब्लैक अच्छा दिखेगा। आप इस तरह की प्लेटों में अपने मनपसंद कलर भर सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर भर लिया है। अब ये जो लाइनें बीच में दिख रही है, हमने क्या करना है कि यहाँ पे वाइट कलर भर देना है। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को देखा करें और अगर आपको वीडियो थोड़ी भी पसंद आई तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये जितनी भी लाइनें दिख रही है, आपने क्या करना है कि इस पर वाइट कलर भर देना है। तो देखिए मैंने वाइट कलर भर लिया है। तो देखिए हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह का बनकर तैयार हुआ है। अब हमने क्या करना है, ये जो ब्लैक कलर हमने भरा है इस पर हमने वाइट कलर की लाइनें इस तरह से खींच देनी है ताकि यहाँ पे एक अलग तरह का डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाए। ये वाइट कलर का डिज़ाइन मैंने अपने मन से बनाया है ताकि हमारी प्लेट जो है देखने में बहुत ही अच्छी लगे। अब हमने क्या करना है कि येलो कलर ले लेना है और ये जो ग्रीन कलर भरा हुआ है इस पर हमने इस तरह की छोटी छोटी बिंदियाँ लगा लेनी है। इससे क्या होगा कि प्लेट देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी। तो इस तरह से आप इस प्लेट को अपने मन से भी डेकोरेट कर सकते हो। ये डिज़ाइन देखिए कितना ही अच्छा लग रहा है। अब ये जो वाइट कलर की लाइनें हमने खींची हुई है, हमने इस तरीके से थोड़ा रेड कलर इन पे डाल देना है। बड़ी और छोटी छोटी बिंदियाँ लगा देनी है। देखिए ये कितना ही सुंदर लग रहा है, आप देख पा रहे होंगे। बिल्कुल कबाड़ सी दिखने वाली प्लेट कितनी ही अच्छे तरीके से डेकोरेट हो गई है, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स इस तरह की बेकार सी दिखने वाली प्लेट को आप बिल्कुल भी कचरे में ना फेंकें। इस तरह से डेकोरेट करें और अपने घर को सजाएं। अभी देखिए साइड में हमने क्या करना है कि यहाँ पे ब्लैक कलर भर देना है। अभी तक ये प्लेट पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुई है। जब ये पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगी तो आप इसे देखते ही रह जाओगे। मैंने इसकी साइड में ब्लैक कलर भरा है क्योंकि देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर का यूज़ किया है। आपको जो भी कलर अच्छा लगे आप वहाँ पे भर सकते हो। थोड़ी देर सूखने के बाद हमने क्या करना है कि वाइट कलर ले लेना है और जो लाइनें बनी हुई है वाइट कलर से हमने उनको भर देना है। आप देख पा रहे होंगे कि ब्लैक कलर पे वाइट कलर कितना ही अच्छा लग रहा है। तो जितनी भी लाइनें हैं आपने वाइट कलर डाल देना है और फिर उसके बाद आपने क्या करना है कि कोई भी कलर ले लेना है और इस तरीके से इनके अंदर बिंदी बिंदी लगा देनी है ताकि ये देखने में और भी अच्छा लगे।
तो देखिए मैंने यहाँ भी कलर भरकर इसको तैयार कर लिया है। अब हमने इसके अंदर एक वाइट कलर की बिंदी लगा देनी है बड़ी सी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी बेकार सी दिखने वाली प्लेट बहुत अच्छे तरीके से डेकोरेट हो गई है और ये देखने में कितनी ही अच्छी लग रही है। तो इस तरह से आप बिल्कुल फ्री में अपने घर को दिवाली पर सजा सकते हो। इसे हैंग करने के लिए आप डबल साइड टेप का इस्तेमाल कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें। Thanks for watching.